नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे vasectomy के बारे में, नसबंदी के बारे में हम बात करने वाले हैं। नसबंदी क्या होती है और nasbandi kaise hoti hai। वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है, आपको भी ज़रूर जानना चाहिए नसबंदी क्या होती है और कैसे होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं नसबंदी क्या होती है, फिर हम बात करेंगे ये कैसे होती है। नसबंदी दोस्तों, जिसको पुरुष नसबंदी, जिसको vasectomy भी बोलते हैं, तो हिंदी में vasectomy को नसबंदी कहा जाता है और ये एक चिकित्सा प्रक्रिया है। इसमें क्या होता है, पुरुषों की वो नली जो शुक्राणु ले जाती है उस नली को काट कर अलग कर दिया जाता है या फिर उसको बांध दिया जाता है ताकि शुक्राणु ले जाने वाली जो नली होती है, यहाँ पर देखिए इसमें ये जो इस डायग्राम में आप देख रहे हैं ये टेस्टिस है, दो टेस्टिस है, ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का आप डायग्राम देख रहे हैं यहाँ पर। तो दोनों ही टेस्टिस के अंदर क्या होता है कि शुक्राणु बनते हैं और ये जो आप नली देख रहे हैं, ये नली और इधर भी ये नली है, ये नली शुक्राणु को ले जाती है। तो इस नली को अगर हम बंद कर देवें तो इसको बोलते हैं vasectomy. अब ये कैसे बंद करते हैं वो इस वीडियो में आगे हम देखेंगे डायग्राम के थ्रू। तो चलिए आगे बात करते हैं। देखिए ये है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। यहाँ पर आप देखिए इसमें ये दोनों ही, ये है टेस्टिस और दूसरा ये टेस्टिस है, दो टेस्टिस होते हैं, इसके अंदर शुक्राणु बनते हैं और यही शुक्राणु इस नली के अंदर होते हुए यहाँ तक आते हैं पेनिस में। पेनिस के थ्रू जो है वो इजैक्यूलेट होते हैं। तो ये पूरा जो ये आप देख रहे हैं ये यूरिनरी ब्लैडर है। ये दो नली होती है जिसको वासा डेफरेंसिया बोलते हैं, वासा डेफरेंस, ये पेनिस है और ये बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि होती है और ये प्रोस्टेट ग्लैंड होती है जो कि शुक्राणु को चिकना करती है ताकि वो पेनिस के थ्रू इजेकुलेट हो जाते हैं। तो अब हम जब vasectomy करते हैं, पुरुष नसबंदी करते हैं, तो ये जो दोनों नसें होती हैं इस नसों को हम बंद कर देते हैं। तो आगे हम डायग्राम में देखते हैं कैसे बंद करते हैं इसको। तो यहाँ पर देखिए इस डायग्राम में आप देख रहे हैं ये पेनिस है और ये टेस्टिस है और ये जो नली है इसको हम काट देते हैं। देखिए यहाँ पर इस नली को हमने कट कर दिया है और फिर दोनों जो नलियाँ हैं उनको हम बांध देते हैं। इसका जो धागा आता है वो अलग ही आता है, चिकित्सा प्रक्रिया में जो यूज़ होने वाला धागा होता है उस धागे से नली को बांध देते हैं, ऊपर वाली नली और ये नली जो टेस्टिस से नली निकल रही है इस दोनों को बांध देते हैं। सेम प्रक्रिया इसमें भी करते हैं। तो अब होगा क्या, जब पुरुष नसबंदी करते हैं तो क्या होता है, देखिए इसके अंदर जो शुक्राणु बन रहे हैं वो इस नली के थ्रू होते हुए यहाँ तक नहीं आएंगे, यानी यहाँ के जो शुक्राणु इसमें पास नहीं होंगे। तो उसकी वजह से क्या होगा, जो प्रजनन प्रक्रिया है वो भी नहीं होगी और इससे क्या होता है कि जो जनसंख्या है वो कंट्रोल रहती है। सो आपको समझ में आ गया होगा कि पुरुष नसबंदी कौन सी नस में करते हैं। तो ये जो नस होती है इसको बोलते हैं वासा डेफरेंस। वासा डेफरेंस को ही हम काट देते हैं और उसको हम फिर बांध देते हैं। तो जब पुरुष नसबंदी होती है तो इस नस को हम कट कर देते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा जो vasectomy होती है उसको बोलते हैं पुरुष नसबंदी। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.